ਪੁੱਤਰ ਹੱਟਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦੇ। उन्नीस सौ पैंसठ में नूरजहां ने भी ये गाना, ये तराना जो है, ये इसी तरह से गाया होगा जिस तरह आज मलकू ने ये गाना गाया। ਦਿਲ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਗਾਣਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਗਾਣਾ ਏ, नाम अपना जो ECL ਚੋਂ ਕਢਾਣਾ है। मलकू की वजह से वो गाना हिट नहीं था हुआ, वो गाना qaidi 804 की वजह से हिट हुआ था। अब qaidi 804 को आप जिस जिस मर्ज़ी तरीके से उसको ख़त्म करना चाहें वो उतना ही, आप इस जितने ज़्यादा इस किस्म के ब्लंडर मारेंगे वो qaidi 804 उतना ज़्यादा मकबूल होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खलील मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Khuddar Pakistan। नाज़रीन, पाकिस्तान में आठ फरवरी के तारीख़ी इंतखाबात से कुछ रोज़ कबल पहले मलकू ने एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक गाना रिलीज़ किया। वो गाना इतना ज़्यादा वायरल हो गया कि हर रिक्शे में, सड़कों पर, सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर उस गाने की धूम मच गई और आम इंतखाबात के बाद भी इस गाने की मकबूलियत में कोई कमी ना आई। लोग मुख्तलिफ़ शोज़ में, मुख्तलिफ़ इवेंट्स में ये गाना बजाते रहे। इसके अलावा मलकू चूँकि इंटरनेशनल कॉन्सर्ट्स भी करता है, इसलिए उसने कुछ रोज़ कबल बरतानिया के मुल्क मुख्तलिफ़ ममालिक में अपनी कॉन्सर्ट के लिए जाना था। जब वो एयरपोर्ट पे जाता है तो उसको बताया जाता है कि जी आपका नाम ECL में शामिल कर दिया गया, आप बैरून मुल्क सफ़र नहीं कर सकते। ना तो मलकू कोई सियासतदान है और ना ही मलकू पर कोई ऐसा इल्ज़ाम या मलकू की कोई ऐसी एक्टिविटी है कि उसको हुकूमत की जानिब से बैरून मुल्क सफ़र पर पाबंदी आयद करना पड़े। लेकिन मलकू ने ये गाना गाया nak da koka, इस ये मलकू का गुनाह बन गया और मलकू ने ये गाना गाया, जिसके बाद हुकूमत ने और हुकूमत के अलावा उस गैर सियासी जमात जिसकी मकबूलियत नब्बे फ़ीसद है इस मुल्क में, उसको ये एक नज़र ना भाया और वो इस गाने से इतने ज़्यादा खौफजदा हो गए। गाने में तो चूँकि मलकू मलकू का तो सिर्फ इतना रोल था कि मलकू ने उसमें जेल अडियाला qaidi 804 का ये जो एक जुमला था ये बोला था। ये जुमला उन नब्बे फ़ीसद वाली गैर सियासी जमात को इतना ज़्यादा इस जुमले ने उसको तकलीफ़ दी कि उन्होंने मलकू का नाम ECL में डा, डाला। और फिर आपने सबसे पहले लहर सुनी थी एक अगवा बराए तावान, अगवा किया, पैसे लिए और छोड़ दिया। इसके बाद एक नई लहर आई अगवा बराए बयान, अगवा किया, बयान दिलवाया, कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई, किसी टॉक शो में बैठ के इंटरव्यू दिलवाया और छूट गया। अब ये तीसरी लहर जो है ये बड़े मज़ेदार है, इसमें ना तो बयान है और ना तावान है। इसमें क्या है कि जी अगवा बराए मौसीकी, अगवा किया, गाना गवाया और वो गया। अब मलकू से मलकू ने ये गाना गाया कि जी पाक फ़ौज, मतलब कि पाक फ़ौज का एक उसने टच दिया। अब मेरा मलकू से गिला है कि मलकू ने ये गाना तो गा दिया, लेकिन मलकू ने उसमें दो लाइनें जो है ना वो मिस कर मिस कर दी। सिर्फ पाक फ़ौज की एक दो लाइन, चूँकि उसने बहुत अच्छी लाइन पढ़ी, बहुत अच्छी लाइन उसने ये गाई पाक फ़ौज के लिए, तो मुझे अच्छा लगा, लेकिन उसने दो जो लाइनें हैं ना वो मिस कर दी। और वो दो लाइनें क्या थी भला? ਦਿਲ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਗਾਣਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਗਾਣਾ ਏ, नाम अपना जो ECL ਚੋਂ ਕਢਾਣਾ है। तो ये मैं स, मैं समझता हूँ कि मलकू को इस ਨੱਕ ਦੇ ਕੋਕੇ वाले म्यूज़िक के पीछे ये गाने, ये दो लाइनें भी जोड़ देनी चाहिए कि जी ये ਸਾਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਸੀ, क्योंकि कल से मलकू को बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है कि मलकू का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, मलकू को अगवा बराए मौसीकी के के लिए अगवा किया गया था और वो सुन के गाना गवा के उसको छोड़ दिया है। तो अब मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि गाना मलकू की वजह से वो गाना हिट नहीं था हुआ, वो गाना qaidi 804 की वजह से हिट हुआ था। अब qaidi 804 को आप जिस जिस मर्ज़ी तरीके से उसको ख़त्म करना चाहें, वो उतना ही आप इस जितने ज़्यादा इस किस्म के ब्लंडर मारेंगे वो qaidi 804 उतना ज़्यादा मकबूल होगा। तो मलकू से मलकू को चूँकि वो इंटरनेशनल ट्रैवलर है, कॉन्सर्ट्स वगैरह उसने करनी होती है, तो उसकी मजबूरी थी, समझ में आती है, उसने गा दिया और गाया भी कोई गलत बात नहीं गई, उसने पाक फ़ौज के लिए गाना गाया, हमें बहुत खुशी हुई है। लेकिन जिस अमल के बाद या जिस तरीका का उसका नाम ECL में डाला, पाबंदी लगाई और फिर उसका ये इस तरह से गाना गाना, ये बिल्कुल मशकूक कर देता है कि क्या आ, हमारे जो होली काउज हैं इस मुल्क में, उसने मलकू को एक अगवा किया और ज़बरदस्ती गाना आ, गाने पर मजबूर किया, या फिर ये इसी तरह और शकूक व शुबहात पैदा हो जाते हैं कि क्या ऐ पुत्तर हटां दे नहीं विकदे। उन्नीस सौ पैंसठ में नूरजहाँ ने भी ये गाना, ये तराना जो है ये इसी तरह से गाया होगा जिस तरह आज मलकू ने ये गाना गाया है। तो ये इसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा कि क्या नूरजहाँ भी, ये जो नूरजहाँ ने इतने मकबूल तराने पढ़े इस मुल्क के लिए, तो ये जो तराने हैं, क्या ये तराने भी जिस तरह मलकू ने ये गाना गाया पाक फ़ौज के लिए, क्या ये तराने भी इसी तरह से गाए गए हैं? इसका जवाब आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।